ओम शांति। आज 19 अगस्त 2022 के साकार मधुर महावाक्य हैं। आज बाबा हम सबको बहुत सुंदर बात सिखा रहे हैं कि आप इस पाठशाला में आए हो अपनी तकदीर बनाने के लिए। बाबा से आपको सृष्टि के आदि मध्यंत की नॉलेज मिली है। अब उस नॉलेज का सिमरण करके आपको सदा हर्षित रहना है। इस पाठशाला में आप अपनी बहुत ऊंची तकदीर बनाते हो। पाठशाला में अच्छी रीति पढ़ना होता है। पढ़ाई के लिए कोई भी बहाना नहीं देना। जो बच्चे अच्छी रीति पढ़ते हैं वही भविष्य में ऊंच पद पाते हैं। बाबा आते हैं तो आदि मध्य अंत में हम सबको ये बात बताते हैं कि ब्रह्मा का दिन कौन सा है और रात कौन सी है। साथ साथ बाबा अपना स्वयं का परिचय भी देते हैं। जिन बच्चों की बुद्धि बाप पर टिक जाती है उन्हीं की तकदीर 21 जन्मों के लिए चमक जाती है। जब बाबा के बनते हैं, बाबा को पहचानते हैं, तो बाबा से बुद्धियोग जुट जाता है। बाबा कहते ये पांच विकार आपकी परीक्षा लेते रहेंगे, आपको जरा भी इनसे डरना नहीं। माया बार बार आपको विचलित करेगी। आपको एक बाबा की याद से माया जीत बनना है। योग बल से, ज्ञान बल से माया को जीतना है, हारना नहीं है। याद दिलाया बाबा ने, आप ही देवी देवता थे, आपको फिर से बनना है। जो ब्राह्मण बनेंगे वो ही फिर से देवता बनेंगे। पहले सच्चा और पक्का ब्राह्मण बनना है। अव्यभिचारी ज्ञान में रहना है। ये पाठ पक्का करना है। मेरा तो एक बाबा, दूसरा ना कोई। सुनते हैं बाबा के मधुर बोल। बाबा के शब्दों में बाबा ने कहा, मीठे बच्चे, अभी तुम्हें सारे विश्व के आदि मध्यंत की रोशनी मिली है। तुम ज्ञान को बुद्धि में रख सदा हर्षित रहो। तुम्हें सारे विश्व के आदि मध्यंत की रोशनी मिली है। तुम ज्ञान को बुद्धि में रख सदा हर्षित रहो। क्वेश्चन, अब तुम बच्चे बहुत जबरदस्त तकदीर बना रहे हो, कौन सी और कैसे? तुम बच्चों की जबरदस्त तकदीर कौन सी बन रही है और कैसे? अब तुम श्रीमत पर चल 21 जन्म के लिए बाप से बेहद का वर्षा ले रहे हो।
श्रीमत पर चलकर 21 जन्मों के लिए बाबा से बेहद का वर्षा ले रहे हो। श्रीमत पर तुम्हारी सब मनोकामनाएं पूरी हो रही हैं। ये तुम्हारी जबरदस्त तकदीर है। तुम चौरासी जन्म लेने वाले बच्चे ही चक्र लगाकर अभी ब्राह्मण बने हो, फिर देवता बनेंगे। ऊंची तकदीर तब बनती है, अंडरलाइन करेंगे, ऊंची तकदीर तब बनती है जब बुद्धि योग बल, ज्ञान बल से माया रावण पर जीत पाते हो। तुम्हारी बुद्धि में है हम बाबा के पास आए हैं अपनी तकदीर बनाने के लिए, अर्थात लक्ष्मी नारायण पद पाने के लिए। गीता तकदीर जगाकर आई हूँ। ओम शांति। ये भगवान की पाठशाला है, ये है ही भगवान वाच बच्चों प्रति। गीत की पहली लाइन है तकदीर जगाकर आई हूँ। इस ईश्वरीय पाठशाला व बेहद बाप की पाठशाला में आए हो। भगवान तो एक को ही कहा जाता है, भगवान अनेक नहीं होते। सब आत्माओं का बाप एक है। अब एक बाप अनेक बच्चों का यह है संगठन व मेला। एक बाप अनेक बच्चों का यह संगठन व मेला। ज्ञान सागर और ज्ञान नदियाँ। पानी के सागर को ज्ञान सागर नहीं कहेंगे, ज्ञान सागर से ज्ञान नदियाँ निकलती हैं, उनका ये मेला है। वह है भक्ति, ये है ज्ञान। ज्ञान को कहा जाता ब्रह्मा का दिन सतयुग। ज्ञान को कहा जाता दिन सतयुग और त्रेता। भक्ति है रात द्वापर कलयुग। सतयुग त्रेता में है ही सदगति, सुखधाम में जाना होता। सदगति तो एक बाप ही करेंगे, वह सदगति दाता। तुम्हारी अब सदगति हो रही है, अर्थात पतित से पावन बन रहे हो। सदगति हो रही है अर्थात पतित से पावन बन रहे हो। राजयोग सीख तमो प्रधान से सतो प्रधान बन रहे हो। सतो प्रधान बनेंगे तब स्वर्ग में जाएंगे। फिर सतो से तमो में तुम कैसे आते हो, ये भी चक्र है। भारत स्वर्ग था, उसमें लक्ष्मी नारायण का राज्य था। अभी तक भी मंदिर आदि बनाते रहते। सतयुग में ये थे ज़रूर, अभी तो कलयुग है। सतयुग में यथा महाराजा महारानी तथा प्रजा पावन थे। लक्ष्मी नारायण को महाराजा महारानी कहा जाता। बचपन में महाराजकुमार श्री कृष्ण, महाराजकुमारी राधे थी। आज कहते कृष्ण जन्माष्टमी है। अब अष्टमी क्यों कहते हैं? शास्त्रों का भी जो सार है वो तुम्हें समझाया जाता। चित्रों में दिखाते विष्णु की नाभि से ब्रह्मा निकला। ऐसे नहीं कि विष्णु बैठ ब्रह्मा द्वारा शास्त्रों का सार समझाते, नहीं। परम पिता परमात्मा शिव परम धाम से आकर ब्रह्मा तन का आधार ले तुम्हें ये राज समझाते हैं। मनुष्य इतनी मेहनत करते हैं, भक्ति करते हैं, मिलता कुछ भी नहीं। इसलिए भगवान कहते, जब भक्ति पूरी होती है तब मैं आता हूँ, क्योंकि तुम्हारी दुर्गति पूरी हो जाती है। सतयुग त्रेता में तुम अपना राजभाग पाते हो, सूर्यवंशी चंद्रवंशी फिर तुम गिरते जाते हो। ये सब बुद्धि में याद रखना है। तुम बच्चों को अब सारे विश्व के आदि मध्यंत की रोशनी मिली है और किसी की बुद्धि में रोशनी नहीं है। तुम जानते हो सबसे ऊपर है शिव बाबा, पीछे सूक्ष्म वतन में ब्रह्मा विष्णु शंकर, स्थूल वतन में है ये मनुष्य सृष्टि। मनुष्य सृष्टि में भी पहले पहले जगत अम्बा जगत पिता नाम गाया हुआ है। सूक्ष्म वतन में सिर्फ ब्रह्मा ही दिखाते, उनको कहेंगे ब्रह्मा देवताय नमः, विष्णु देवताय नमः। यहाँ जो ये ब्रह्मा सरस्वती हैं ये कौन है? ब्रह्मा की बहुत महिमा है। ब्रह्मा की बेटी तो तुम भी हो, प्रजापिता तो जरूर यहाँ होगा, सूक्ष्म वतन में तो नहीं होगा। बाप तो प्रजापिता के द्वारा ही ज्ञान देते हैं। विष्णु को और शंकर को ज्ञान सागर नहीं कहा जाता। बाप को तो श्री श्री कहा जाता, वह श्रेष्ठ ते श्रेष्ठ, ऊंच ते ऊंच भगवान। वह फिर रचना रचते हैं श्री राधे श्री कृष्ण। वो स्वयंवर के बाद क्या बनते हैं? महाराजा श्री नारायण, महारानी श्री लक्ष्मी। सतयुग में उनका राज्य चलता है। सतयुग में राम सीता का राज्य, स्वर्ग सतयुग को कहा जाता। फिर दो कला कम हो जाती, सोलह कला से चौदह कला में आ गए। फिर द्वापर से भक्ति मार्ग शुरू होता। अब बाबा कहते मैं तुम बच्चों को सदगति में ले जाता हूँ। भारत पावन था, फिर पतित किसने बनाया? पावन था, पतित किसने बनाया? रावण ने। इसलिए मुझे कल्प कल्प आना होता है, पतितों को आकर पावन बनाना होता है। तुम ही आए हो तकदीर बनाने, अर्थात विश्व का मालिक बनाने। बाप समझाते ये बुद्धि में रखो, तुम ही देवी देवता थे, अब ब्राह्मण बने हो, फिर देवता बनेंगे। ये बाजोली है, पहले पहले है चोटी, उसके ऊपर में है शिव बाबा। फिर ये ब्राह्मणों की रचना रची, एडॉप्ट किया। जैसे बाप बच्चों का पिता है, वह हुए हद के पिता, ये है बेहद का। प्रजापिता ब्रह्मा को ग्रेट ग्रेट ग्रैंडफादर कहा जाता। इस संगम पर उनकी महिमा है, जबकि शिव बाबा आकर एडॉप्ट करते हैं ब्रह्मा सरस्वती और तुम बच्चों को। अब फिर तुमको पावन बना रहे हैं। जानते हो बाप से फिर से वर्षा लेने आए हैं।
हम बाबा से फिर से वर्षा लेने आए हैं, कल्प कल्प लेते आए हैं। फिर जब रावण राज शुरू होता है तो गिरना शुरू होता है, अर्थात पतित से पावन बनते हैं। अब सारी सृष्टि में रावण राज्य है, सब दुखी हैं, शोक वाटिका में है। सत्युग में दुख की कोई बात नहीं। आज है श्री कृष्ण जन्माष्टमी। कहते देवकी को आठवां नंबर बच्चा श्री कृष्ण पैदा हुआ। अब आठवां नंबर श्री कृष्ण जन्म लेगा क्या? श्री कृष्ण का जन्म तो सतयुग में है। वह बैकुंठ का फर्स्ट प्रिंस है, उन्हें फिर द्वापर में ले गए, तो ये गपोड़ा हुआ ना। अब तुम बच्चे जानते हो वह आत्मा अंतिम जन्म में पढ़ रही है। सतयुग में श्री कृष्ण के माँ बाप को आठ बच्चे होते नहीं। ये शास्त्र भी ड्रामा अनुसार सब पहले से बने हुए हैं। अब आप सब शास्त्रों का सार समझाते। भगवान वाच तुम्हें ये ज्ञान सुनाते हैं, इसमें गीत व श्लोक आदि की कोई बात नहीं, ये तो पढ़ाई है। बाकी शास्त्र आदि सब भक्ति मार्ग की सामग्री है। भक्ति मार्ग शुरू होने से ही पहले पहले शिव बाबा का सोमनाथ मंदिर बनाते। भक्ति मार्ग शुरू होता, सबसे पहले सोमनाथ का मंदिर बनाते। पहले पहले होती है शिव बाबा की अव्यभिचारी भक्ति। ये है शिव बाबा का अव्यभिचारी ज्ञान, जिससे तुम पावन बनते हो। भक्ति के बाद वैराग गया जाता। तुम्हें सारी पुरानी सृष्टि से वैराग है। पुरानी सृष्टि जरूर विनाश हो, तब फिर स्थापन हो। ये नहीं, वही महाभारत लड़ाई है जो कल्प पहले भी हुई थी। मूसल आदि नेचुरल कैलेमिटीज जो हुई थी फिर होनी है। मिसाइल्स आदि जो पहले बने थे, प्राकृतिक आपदाएं जो पहले भी आई थी फिर भी आनी है। देवताएं कभी पति दुनिया पर पैर नहीं रखते। महालक्ष्मी का आह्वान करते हैं, हर वर्ष उससे धन मांगते हैं। लक्ष्मी नारायण दोनों इकट्ठे हैं। महालक्ष्मी को चार भुजा दिखाते, दीपमाला पर उनकी पूजा करते हैं। हर वर्ष भारतवासी भीख मांगते हैं। यह है विष्णु के दो रूप। मनुष्य इन बातों को नहीं जानते। इस समय प्रजापिता आदि देव और जगत अम्बा आदि देवी। अभी श्रीमत पर तुम्हारी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। इक्कीस जन्म के लिए तुम राजभाग पाते हो। ये ब्रह्मा है साकारी पिता, शिव बाबा है निराकारी पिता। ब्रह्मा साकारी पिता, शिव बाबा है निराकारी पिता। वर्षा तुमको उनसे मिलना है, वह स्वर्ग का रचयिता। तुम इक्कीस जन्मों के लिए वर्षा पा रहे हो। कितनी जबरदस्त तकदीर है। ये भी जानते हो, आएंगे यहाँ वही जिन्होंने चौरासी का चक्र लगाया, वही आकर ब्राह्मण बनेंगे, ब्राह्मण ही देवता बनेंगे। अब तुम बच्चे किसकी जयंती मनाएंगे? तुम्हें लक्ष्मी नारायण की मनानी पड़ेगी ज्ञान सहित।
वह छोटेपन में है राधे कृष्ण, तो दोनों की मनानी पड़े, सिर्फ कृष्ण की क्यों? वो तो कृष्ण को द्वापर में ले गए, राधे कृष्ण तो दोनों अलग-अलग घर के हैं, फिर मिलते हैं तो दोनों के इकट्ठे मनानी चाहिए, नहीं तो समझते नहीं कि कृष्ण का जन्म कब हुआ। तुम समझते हो श्री कृष्ण का जन्म सतयुग आदि में हुआ था, राधे का भी सतयुग आदि में कहेंगे, करके दो चार वर्ष का अंतर होगा। तुम्हारे लिए सबसे सर्वोत्तम तो है शिव जयंती, बस मेरा तो एक शिव बाबा, दूसरा ना कोई। सर्वोत्तम है शिव जयंती, बस मेरा तो एक शिव बाबा, दूसरा ना कोई। तुम अब देवता बन रहे हो, लक्ष्मी नारायण राम सीता बन रहे हो। ये भी समझाया राम सीता को क्षत्रिय चंद्रवंशी क्यों कहा जाता। जो नापास होते हैं वो चंद्रवंशी घराने में जाते हैं। यह माया के साथ युद्ध, रावण पर विजय प्राप्त करते हो, तुम युद्ध के मैदान में हो। रावण पर, पांच विकारों पर आप जीत प्राप्त करते हो। इस समय युद्ध के मैदान में हो। बाकी पांडवों कौरवों की लड़ाई है नहीं, तुम्हें माया पर जीत पानी है। बाबा आत्माओं को कहते माम एकम याद करो तो तुम्हारे विक्रम विनाश होंगे। केवल एक मुझे याद करो तो विक्रम विनाश होंगे। अंडरलाइन करेंगे कि पापों का बोझा केवल तब उतरता है जब हम एक बाबा को प्यार से याद करते हैं। माया पर जीत हो जाएगी। बुद्धियोग बल, ज्ञान बल से माया पर विजय प्राप्त करनी है। भारत का प्राचीन योग बल मशहूर है, जिससे तुम रावण पर जीत पाकर राज्य लेते हो। बड़े से बड़ी तकदीर है ना। मुख्य बात है बेहद के बाप को 21 जन्म सदा सुख के वर्षे को याद करना है। बेहद के बाप को 21 जन्म सदा सुख के वर्षे को याद करना है। सेकंड में स्वर्ग की बादशाही, जब तक बाप की पहचान बुद्धि में नहीं बैठी तब तक समझ नहीं सकेंगे। बाबा की पहचान बुद्धि में बैठेगी तब सारा ज्ञान समझ में आएगा। निश्चय होगा तो ज्ञान समझ में आएगा। यहाँ कोई साधु संत नहीं, ना कोई गीता व शास्त्र आदि सुनाते हैं जैसे साधु लोग सुनाते हैं। गांधी जी भी गीता सुनाते थे, फिर गाते थे पतित पावन सीताराम। अब गीता तो भगवान ने गाई, अगर गीता का भगवान कृष्ण था तो फिर राम सीता को क्यों याद करते थे? वास्तव में सीताएं तुम हो, राम है निराकार, राम निराकार भगवान, सब भगत हैं, पुकारते हे राम हे भगवान, आप आकर हम सीताओं को पावन बनाओ। फिर रघुपति राघव राजा राम कह देते। सुनी सुनाई बात को पकड़ लिया, फिर गंगा को पतित पावनी क्यों कहते? भक्ति मार्ग में बहुत वहाँ जाते हैं, वर्ष वर्ष मेला लगता, वहाँ जाकर बैठते हैं। तुम बैठे हो ज्ञान सागर के पास, वह फिर पानी में जाकर स्नान करके आते। पावन तो बनते नहीं, पतित ही बनते आए। तुम तो अब ज्ञान मार्ग में हो, तुम अभी वहाँ नहीं जाएंगे।
अभी बाबा कहते हैं आप वहाँ नहीं जाएंगे। सच्चा सच्चा ये एक संगम है, जबकि आत्मा परमात्मा अलग रहे बहुकाल। परम पिता परमात्मा से बहुत समय से कौन बिछुड़ते हैं? वही जो पहले पहले सतयुग में थे, जरूर उनसे पहले भगवान मिलेंगे, पहले वही आएंगे। यहाँ जरूर पढ़ना पड़े, जो स्कूल में ही नहीं आएंगे वो क्या सुनेंगे? जो रोज आएंगे वही बाबा की बातें सुनेंगे, आएंगे ही नहीं तो सुनेंगे कैसे? गुये गुये पॉइंट्स कैसे समझेंगे? कोई कहते फुर्सत नहीं, बाबा कहते ये सच्ची कमाई, वह झूठी कमाई। तुम तो पदमपति बनते हो, बाकी इस समय ये तो झूठी साहूकारी है। भले कितने भी लखपति करोड़पति हैं, गवर्नमेंट भी उनसे कर्जा लेती है, परंतु यह सब झूठी माया, झूठी काया, झूठा सब संसार। बाबा बैठ समझाते, बच्चे तुम्हें कितना साहूकार बनाता हूँ, रावण ने तुम्हें कितना दुखी बना दिया, अब उस पर जीत पानी है। रावण ने दुखी बनाया, अब उस पर जीत पानी है। लड़ाई की कोई बात नहीं, लड़ाई से विश्व का मालिक नहीं बन सकते, तुम योग बल से विश्व का मालिक बनते हो। योग सिखाते हैं बाप, इनकी आत्मा भी सीखती है, ब्रह्मा की आत्मा भी सीखती है। बाप इनमें प्रवेश हो तुम्हें ज्ञान सुनाते, कहते मैं जन्म पुनर्जन्म रहित हूँ। बाप बेहद का बाप है तो बेहद का बाप समझाते, तुमसे माया ने क्या क्या करा दिया। माया अर्थात पांच विकार, पहले आपसे इन्होंने क्या क्या कराया, तुम पांच भूतों के वश होते गए तो क्या हाल हो गया। तुम कितने धनवान थे, भक्ति मार्ग में फालतू खर्चा करते करते तुम्हारी क्या हालत हो गई। अब भक्ति के बाद भगवान आकर स्वर्ग की बादशाही देते हैं, इसलिए सदगति करने वाले बाप को आना होता है। अच्छा, मीठे मीठे सिक्के लदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार, गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते, रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को नमस्ते, गुड मॉर्निंग, शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। धारणा के लिए सार पहले पॉइंट है, पद्मा पदमपति बनने के लिए सच्ची कमाई करनी है। पढ़ाई में समय का बहाना नहीं देना, ऐसे नहीं पढ़ाई के लिए फुर्सत नहीं, रोज पढ़ना जरूर है। एक बाप की अव्यभिचारी याद में रह आत्मा को सतो प्रधान बनाना है। मेरा तो एक शिव बाबा, दूसरा ना कोई, ये पाठ पक्का करना है। मेरा तो एक शिव बाबा, दूसरा ना कोई, ये पाठ पक्का करना है। वरदान है सदा एक बाप के स्नेह में समाये हुए सर्व प्राप्तियों में संपन्न और संतुष्ट भव।
सदा एक बाप के स्नेह में समाये हुए सर्व प्राप्तियों में संपन्न और संतुष्ट भव। जो बच्चे सदा एक बाप के स्नेह में समाये हुए हैं, बाप उनसे जुदा नहीं, वो बाप से जुदा नहीं। हर समय बाप के स्नेह के रिटर्न में सर्व प्राप्तियों से संपन्न और संतुष्ट रहते हैं, इसलिए उन्हें और किसी भी प्रकार का सहारा आकर्षित नहीं कर सकता। स्नेह में समाई हुई आत्माएं सदा सर्व प्राप्ति संपन्न होने के कारण सहज ही एक बाप दूसरा न कोई इस अनुभूति में रहती हैं। समाई हुई आत्माओं के लिए बाबा ही संसार है। जो बाबा के स्नेह में समाये रहते हैं वो अनुभव करते हैं बाबा ही संसार है। स्लोगन है, हद के मानशान के पीछे दौड़ लगाने की बजाय स्वमान में रहना ही श्रेष्ठ शान है। हद के मानशान के पीछे दौड़ लगाने की बजाय स्वमान में रहना ही श्रेष्ठ शान है। आज हम याद करेंगे बाबा ही संसार है। मैंने बाबा से सब कुछ पाया है। मैं सर्व प्राप्तियों से संपन्न हूँ, संतुष्ट हूँ। हृदय के कोने-कोने से आवाज आई, शुक्रिया बाबा, आपने मुझे सर्व प्राप्तियों से भरपूर किया है। सर्व प्राप्तियां मुझे भरपूरता का अनुभव करा रही हैं। आप में ही सारा संसार है। मैं आपको पाकर बहुत खुश हूँ, संतुष्ट हूँ। आपने मेरा जीवन हीरे तुल्य बना दिया, बहुमूल्य बना दिया, जीवन जीने की कला सिखा दी। आपका शुक्रिया। आप ही मेरा संसार है। शुक्रिया, शुक्रिया।
और अब सुनते हैं आज का अव्यक्त GYANMOTI.
ये एक बहुत संस्कारितापूर्ण वीडियो है, जरूर देखें, कोई भी मिस ना करे।